साथियों, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो जैसा कि हमने अभी इसके पिछले पिछले वीडियो में हमने फ्रेट और FRAP ये दो टेक्निक को कवर किया था और मैंने उस वीडियो में आपको ये भी बोला था कि मैं इससे रिलेटेड क्वेश्चन को भी आपको सॉल्व कराऊंगा। तो उसी क्रम में जो मैं यहाँ पे क्वेश्चन सॉल्व कराने वाला हूँ तो वो आप देख सकते हैं। जैसे कि ये क्वेश्चन जो है ये CSIR दिसंबर 2019 का पेपर का ये क्वेश्चन है और 4 नंबर के मतलब सेक्शन सी में ये क्वेश्चन आया हुआ था। तो आप इसको देख सकते हैं। तो मैं इसको आपको दिखा देता हूँ कैसे इसको सॉल्व करेंगे। तो जैसे कि ये क्वेश्चन आप देख सकते हैं कि पूछा गया है कि to investigate the dynamic nature of the two unrelated centrosome localise GFP tagged protein, जो कि दिया गया है, जो कि हमने इस पूरे चैप्टर में पढ़ा कि जो भी टैग्ड प्रोटीन होती है वो जीएफपी से ही होती है, तो इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है। जिसमें साइंटिस्ट जो कि है वो एक FRAP एक्सपेरिमेंट को इन्होंने प्लान किया है और उसके बाद ये इनको आउटकम देखने को मिल रहा है। तो हमें जो इसमें देखना है कि कौन से स्टेटमेंट जो है वो सही है। तो अगर आप इसको देख सकते हैं तो जैसा कि हमने देखा था कि जिस तरीके से जब रिकवरी होती है तो वो ग्राफ ऊपर की ओर चढ़ रहा था। तो ये यहाँ पे अगर आप हम इनके स्टेटमेंट पर जाते हैं तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, एक सेकेंड, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ये इन्होंने स्टेटमेंट दिया हुआ है। तो the following statement for this FRAP analysis दिया गया है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं GFP B show faster exchange rate than GFP A. तो सबसे पहली बात है कि जो इन्होंने एक्सचेंज रेट के बारे में जो बात किया है, तो अगर हम उसको देखें तो चूंकि ये ग्राफ बहुत जल्दी ऊपर की ओर चढ़ रहा है और इंटेंसिटी को प्राप्त कर रहा है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो जीएफपी आपका बी है वो क्या है, फास्टर रेट ऑफ एक्सचेंज को शो कर रहा है और जीएफपी ए जो है वो नहीं शो कर रहा है। तो ये स्टेटमेंट जो है वो ट्रू हो जाता है, जो कि इसके करस्पॉन्डिंग जो नेक्स्ट जो नेक्स्ट स्टेटमेंट है वो गलत है, क्योंकि जीएफपी ए फास्टर रिकवरी नहीं शो कर रहा है क्योंकि इसका जो ग्राफ है वो अभी नीचे की तरफ है। ठीक है, अगर हम इसके दूसरे पहलू पर जाएं तो जैसा कि उन्होंने यहाँ पे मेंशन किया है GFP A has more immovable fraction than GFP B. तो ऑब्वियस सी बात है ये नहीं रिकवर कर पाया क्योंकि इसमें जो फ्रैक्शन है वो अभी भी बहुत सारे इमोबाइल फ्रैक्शन है, मतलब प्रोटीन यहाँ पे सही तरीके से मूव करके नहीं आ पाई है। तो यानी कि इस कंडीशन में ए और सी स्टेटमेंट ट्रू है। तो यहाँ पे आपको यही बात बतानी थी कि which of the above mentioned statement for GFP and GFP A are correct. तो पहले ऑप्शन में ही ए एंड सी दिया है, ठीक है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके अलावा अगर आप इसको और ऑप्शन को यहाँ पे देखते हैं तो ए एंड सी जो है वो वही ऑप्शन इसका सही होगा, ए एंड डी नहीं होगा। तो इस तरीके से जो इसका करेक्ट आंसर आपका बनेगा वो ए एंड सी होगा। तो होप यहाँ तक ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। छोटी सी इंफॉर्मेशन है, ठीक है, जो कि FRAP टेक्निक जो हमने पढ़ा उससे ये क्वेश्चन आसानी से सॉल्व हो जाता है। ठीक है, दूसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो मैं यहाँ पे पिक करने वाला हूँ वो है, ये आप देख सकते हैं, हालांकि मैं यहाँ पे थोड़ा सा पहले इसको क्लीन कर देता हूँ, ठीक है।
तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो इस क्वेश्चन को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको रिकॉल होगा कि यहाँ पे क्या है कि group of scientist perform an experiment where the artificial fused mouse cell को मंकी सेल से यहाँ पे मिला दिया गया है, ठीक है। The resulting fused cell are labelled with tagged antibody से किया गया है। At the time zero minute after this fusion event two receptor were confirm to their own half in the heterokaryon. ये कुछ आपको याद आ रहा है? यही पूरा एक्सपेरिमेंट, यही मैं कह रहा था कि ये जो सॉल्व करने वाला जो क्वेश्चन का पार्ट है ये आपके लिए आई ओपनर होने वाला है। आई ओपनर होने वाला है क्यों? क्योंकि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये देख लीजिए आप, सॉरी अभी मैं आपको यहाँ पे इसको दिखा रहा हूँ कि, अ, ये आप देख सकते हैं, ये, ये जो कि हमने अभी ब्रूस अल्बर्ट में इसके पहले जो लेक्चर कवर किया था वहाँ पे यही तो कहानी थी जो एक्सपेरिमेंट इन्होंने परफॉर्म किया था, हाइब्रिड सेल्स बनाई थी, लेकिन उन्होंने क्या किया था, माउस सेल्स को किया था ह्यूमन सेल्स से, यहाँ पे क्या किया है, मंकी सेल से कंडक्ट किया है। इसके अलावा हेट्रोकैरियन का फॉर्मेशन हो रहा था, यहाँ पर भी हो रहा है, ठीक है। और ये पूरा एक्सपेरिमेंट जो मैंने आपको बताया जिससे ये प्रूफ हुआ कि जो प्रोटीन्स है वो मूव करती हैं। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि आप जो मैं ये ऑथेंटिक बुक से आपको जो पढ़ा रहा हूँ उसका यही कारण है, और आप भी ऑथेंटिक बुक से ही पढ़ाई कीजिए कि देख लीजिए आप सीधा क्वेश्चन इसी के एक्सपेरिमेंट को इन्होंने पूरा कॉपी किया हुआ है, बस इन्होंने मंकी सेल्स को लाया है, ठीक है। तो ये पूछ रहे हैं कि क्या स्टेटमेंट करेक्ट रिफ्लेक्ट कर रहा है आउटकम ऑफ द एक्सपेरिमेंट. तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, तो जैसे कि क्या है, तो ये एक्सपेरिमेंट में यही था कि proteins of the membrane surface are in dynamic state. तो यही तो हम मेम्ब्रेन फ्लूइडिटी में जब हम डायनामिक स्टेट की बात कर रहे थे तो यही तो स्टेटमेंट था, ठीक है। प्रोटीन इन द साइटोप्लाज्म की तो बात ही नहीं हो रही है, स्टैटिक कंडीशन होगा ही नहीं, मतलब हम ठहराव की बात ही नहीं कर रहे हैं। Surface membrane protein exchange with the cytosolic, तो ऐसा कुछ नहीं है कि ऊपर की नीचे की प्रोटीन एक्सचेंज हो रही है। तो ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इसको आप एज अ, मैं यहाँ पे आपको सेपरेट यहाँ पे ले जाके मैं लिख देता हूँ कि ये आपके लिए जो है ये आपका आई ओपनर है कि आपको ऑथेंटिक बुक से पढ़ाई करनी है, ठीक है, ऑथेंटिक बुक से पढ़ाई करनी है। और इसीलिए आपको लगता है कि सी एस आई आर जो है वो बहुत ही हार्ड पेपर बनाता है, ऐसा नहीं है। अगर आप ऑथेंटिक बुक से पढ़ाई करेंगे तो ऐसे क्वेश्चन आपको सीधे-सीधे एग्जाम में मिलेंगे, ठीक है। तो ये यहाँ पर इतनी स्टोरी यहाँ पर क्लियर हो गई होगी होपफुली। अब मैं इसको यहाँ पे क्लीन कर देता हूँ और अब हम जो नेक्स्ट पार्ट को देखने वाले हैं, इस तरीके से आपको बहुत क्वेश्चन मिलेंगे जब आप प्रीवियस किसी एक टॉपिक को जब आप पढ़ लीजिए तो उसको वापस से जाके उसको रिकॉल करिए, ठीक है, जिससे आपका क्या होगा कि वो कॉन्सेप्ट जो होगा वो वहाँ पे क्लियर हो जाएगा।
ठीक है, अब एक क्वेश्चन, ये जो क्वेश्चन है ये dbtjrf 2019 का क्वेश्चन पेपर है, जहाँ पे इन्होंने सीधा सा क्वेश्चन पूछा था, 3 नंबर का क्वेश्चन होता है, ठीक है। Which one of the following technique can be used to study transgenic protein protein interaction in the living cell. तो आपको पता ही है कि प्रोटीन प्रोटीन इंटरेक्शन के लिए हमने क्या बताया था, फॉस्टर रिजोनेंस एनर्जी ट्रांसफर, ठीक है। यहाँ पे आप ये भी नोटिस कर सकते हैं उन्होंने फ्लोरेसेंस नहीं बोला, फॉस्टर बोला। तो ऐसा नहीं है कि ये कोई अलग टेक्निक हो गई, ये उसी का ही नाम है। तो आपको सारे चीज़ों को याद रखना है, ठीक है। तो ये छोटा सा ये वीडियो था जहाँ पे मैंने कुछ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को कवर किया है। होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और आप यहाँ से ज़रूर सीखेंगे कि आपको कैसे क्वेश्चन को ट्रेस करना है, कैसे एनालिसिस करनी है, ठीक है। और अगर आपको इसके बाद भी कहीं पर भी कोई भी कन्फ्यूज़न आपको होती है तो आप मेरे को ज़रूर बताइए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट लेक्चर के साथ। Thank you so much.